Hello everyone, welcome to Cherry Aspirant. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है काफ़ी अच्छे होंगे, खुश होंगे, बेहतरीन होंगे और आप इस चीज़ का इंतज़ार कर रहे होंगे कि कब आएगा सीट अलॉटमेंट का डेट, यानी किस तरह से आप सीट मैट्रिक्स जो है उसको देख पाए, साथ ही जो आपको जहां पर सीट लेनी है वहां से पर काउंसलिंग करा पाएँ और उस कॉलेज को फिलअप कर पाए। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि Jharkhand BEd ने पूरी तरह से प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा जो हुआ था Jharkhand BEd 2024 वाला, उसका रिजल्ट जारी कर दिया है। तो इस रिजल्ट में बहुत सारे बच्चों ने अच्छा मार्क्स लाया, बहुत सारे बच्चों ने 60 टू 70 मार्क्स लाया, उसके बावजूद उनका रैंक जो है वो 500 से 800 के आसपास, 700 के आसपास रैंक आया। मतलब कहा जा सकता है कि जो आज हम लोग बात करने वाले हैं वो यही बात करने वाले हैं इस वीडियो में कि किस तरह के मार्क्स में आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने की संभावना है और किस तरह के मार्क्स में आप उसका उम्मीद थोड़ा बहुत कम कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको यही चीज़ बताने वाला हूं कि कैसा कटअप गया और आपका कटअप किस बीच रहा होगा, ठीक है, और कितने मार्क्स में आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले मैं बोलूँगा कि आप स्क्रॉल डाउन करके मैंने बहुत सारे government teachers training college Ranchi के, कांके रांची के, यहाँ तक देवघर के और हजारीबाग के बहुत सारे वीडियोस छोड़े हैं। तो अगर आप गवर्नमेंट टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेज के बारे में कुछ भी जानना चाहते हैं, फीस स्ट्रक्चर जानना चाहते हैं या कुछ भी जानना चाहते हैं, हॉस्टल से रिलेटेड कुछ भी जानना चाहते हैं, तो आप इस वीडियो के इस चैनल पर जाकर स्क्रॉल कर कीजिए और वहाँ पर बहुत सारे वीडियोस हैं, आप उस वीडियोस में जाके क्लिक करके आप देख सकते हैं। साथ ही आपको किसी भी तरह का डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप नए हैं तो और आपको वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं इस बात को कि कितने सारे बच्चों का कैसा रैंक आया और उसे गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा या नहीं। तो सबसे पहली बात है कि जो इस बार का कटअप गया दोस्तों, 66.25 नंबर एक बच्चे का आया है, जिन्होंने कमेंट किया कि सर मेरा 62.25 नंबर आया है और साथ ही उसका 700 के आसपास रैंक है। यानी आप समझ सकते हैं कि कैसा कटअप गया। पहले 60-65 नंबर पर 200 रैंक था, 150 रैंक था और इस बार छियासठ नंबर पर 700 रैंक है। तो आप इससे अंदाज़ा लगाइए कि छियासठ नंबर पर जब 700 रैंक के आसपास आ रहा है, सेमल रैंक की मैं बात कर रहा हूँ, कैटेगरी रैंक की नहीं, ठीक है, तो 70 नंबर 75 नंबर में आपका 200-300 रैंक आया है, यानी काफ़ी कट ऑफ हाई गया है दोस्तों। अगर 50 नंबर है आपका तो आपका लगभग डेढ़ से 2000 रैंक हो गया होगा, लगभग एक हज़ार डेढ़ हज़ार पार हो गया होगा रैंक। मतलब 50% नंबर लाने पर भी यहाँ पर कुछ नहीं देखने को मिल रहा है। कहने का ये मतलब है कि कुछ नहीं देखने का मतलब है गवर्नमेंट कॉलेज में थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा लेना। अब इससे रिलेटेड हम लोग बात करेंगे कि क्या गवर्नमेंट कॉलेज, सबसे पहली बात आती है कि गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा या नहीं। तो मिलेगा या नहीं, आप जितना आप बोलेंगे शादी में गए हमको खाना मिलेगा या नहीं, तो सबसे पहली बात है खाना देखेंगे कि कितनी सारी प्लेटें खाली है, उसी से ना पता चलेगा, और वहाँ पर मेंबर्स कितने हैं उसी से पता चलेगा लोग कितने हैं कि खाना मिलेगा या नहीं। ठीक इसी प्रकार अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज की बात करें तो हमारे झारखंड में चार फुल्ली सरकारी गवर्नमेंट कॉलेज है, फुल्ली गवर्नमेंट, जिसमें आपको मात्र दस हज़ार रुपये में बीएड होती है। मैं फ़ी स्ट्रक्चर इस वीडियो में जाने के बाद चैनल पर जाइए और fee structure of government teachers training college लिखिए। आप ऐसे भी गूगल में लिखेंगे मेरा ही वीडियो सामने आएगा Cherry Aspirants चैनल का, ठीक है। मैं खुद government teachers training college Ranchi से पढ़ा हुआ हूँ, तो उम्मीद है मैं आपको किसी भी तरह का जो भी जानकारी दूंगा ठोस और पुख्ता दूंगा। और उसके साथ साथ मैंने रसीद भी अपलोड करा है, तो आप इतने समझदार हो कि आपको देखने के बाद पता चल ही जाएगा कि हाँ वाकई में ये कितना बेनिफिशियल है और कितना पुख्ता है, कितना ऑथेंटिक चैनल है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि चार बीएड कॉलेज में कितनी सीटें हैं। तो चार बीएड कॉलेज कहाँ कहाँ है पहले ये बात करते हैं। तो रांची में है दोस्तों, ठीक है। रांची में एक बॉयज़ ओनली है जिसमें सिर्फ कांके रांची में सिर्फ और सिर्फ लड़के पढ़ते हैं। एक रांची में है गर्ल्स ओनली, ठीक है, जो बरियातू रांची में है और उसमें हॉस्टल की कंडीशन भी काफ़ी ख़राब है, <laughs> तो सिर्फ गर्ल्स के लिए, मतलब गवर्नमेंट कॉलेज की बात कर रहे हैं अभी, हॉस्टल बात नहीं करेंगे। तो इसमें हॉस्टल भी है वैसे बॉयज़ ओनली में। तो रांची में है गर्ल्स ओनली और रांची में है बॉयज़ ओनली, एक कांके रांची में, एक बरियातू रांची में। तो जो कांके रांची में है उसमें भी सौ सीट, जो बरियातू रांची में है जो सिर्फ और सिर्फ लड़की का है उसमें भी सौ सीट, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग हजारीबाग की ओर। तीसरे नंबर में आता है हजारीबाग। तो हजारीबाग में दोस्तों सौ सीट है और चौथे नंबर पर आता है देवघर कॉलेज, ठीक है। तो Deoghar government teacher training college में भी सौ सीट। अब कुल मिला के कितने हो गए दोस्तों बताइए, चार सौ सीट। अब चार सौ सीट में अगर आपका सीएमएल रैंक चार सौ से पाँच सौ के बीच आ रहा हो, ठीक है, तो आप किसी भी कैटेगरी में हो आपको मिल जाएगा। अब आप बोल रहे होंगे सर किसी भी कैटेगरी में मिलेगा, जनरल में मिलेगा? तो बिल्कुल जनरल में भी मिलेगा, लेकिन उम्मीद थोड़ी सी आ, कम हो सकती है, क्योंकि 500 सीट वाले के लिए सिर्फ 500 सीट आपका नहीं है। वहाँ पर क्या है, 23% सीटें जो होती है वो अलग अलग तरह की कैटेगरी को, फिर साढ़े सात परसेंट ओ बी सी को, नौ परसेंट, दस परसेंट सीटें ई डब्ल्यू एस को, इस, इस तरह से करके सीट रिजर्व है। तो अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं दोस्तों, और अगर आपका सी एम एल रैंक 300 से लेके 400, मतलब एक रैंक से लेके, अगर मैं बात करता हूँ करूँ कि जनरल कैटेगरी वाले बच्चों को एक रैंक से लेके 300-400 रैंक तक आराम से गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन हाँ, आपको government teachers training college Kanke Ranchi मिलेगा ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन मिल जाएगा। आपको हजारीबाग भी मिलेगा, अच्छा कॉलेज है, और साथ ही देवघर भी मिलेगा, ठीक है। तो इसके बारे में क्लास अटेंडेंस और अलग-अलग चीज़ों से सर कैसा कॉलेज है, क्लास करना ज़रूरी है या नहीं, आप कमेंट में पूछिए, मैं जवाब दूंगा। मैं सबका जवाब देता हूं दोस्तों, समय निकाल निकाल कर जवाब देता हूं, तो इसके लिए आप थोड़ा सब्सक्राइब तो बनता है <laughs> ठीक है।
तो चलिए इसमें बात करते हैं कि अगर आप जनरल कैटेगरी में हैं तो आपको एक रैंक से लेके 300-500 रैंक तक भी आपका आ रहा है, तो आपको फुल्ली गवर्नमेंट कॉलेज उस चारों में गवर्नमेंट कॉलेज में मिलेगा। साथ ही B C one B C two category में है तो आपका जब सी एम एल रैंक चार सौ पाँच सौ के आसपास आएगा दोस्तों, तो ऑफकोर्स कैटेगरी रैंक आपका एक सौ डेढ़ सौ के आसपास आएगा, तो इसको भी चांसेस है। साथ ही एस टी एस सी को तो बहुत ज़्यादा चांसेस है। ई डब्ल्यू एस को तो मैं देखा हूँ कि ई डब्ल्यू एस जो होता है वो एस टी एस सी के साथ ही आ जाता है। तो अगर आप जनरल कैटेगरी में हैं और ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट बनाए हैं तो आप अप्लाई करते समय ई डब्ल्यू एस ज़रूर वहाँ पर कॉलम में डालें, ठीक है। अप्लाई करते समय यानी जब काउंसलिंग करा रहे होंगे आप ऑनलाइन काउंसलिंग, उस समय ई डब्ल्यू एस का कॉलम भी रहता है, तो आप कैटेगरी रैंक से आपको मिल सकता है, ठीक है, अगर आप कैटेगरी वहाँ डाले होंगे तो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी। तो इसमें मैंने देखा है अभी तक का, मैं फिर बहुत सारे वीडियोस लेकर आऊँगा जो 2023 वाला जो फर्स्ट फर्स्ट काउंसलिंग हुआ है, मैं उसमें भी दिखाऊंगा आपको प्रूफ के साथ कि किस तरह से कम कितने रैंक तक के बच्चों को कौन सा सीट मिला है, ठीक है। बस आप वीडियो का वेट कीजिए, कुछ ही समय बाद वो वीडियो आ जाएगा, आज या कल आ जाएगा कि आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। तो फाइनली मैं यहाँ पर समराइज़ करना चाहता हूँ कि अगर आप जन किसी भी कैटेगरी से हैं और अगर आपका 500 सी एम एल रैंक के अंदर है तो आपको government teachers training college Kanke Ranchi हो, बरियातू रांची हो, या फिर आपका देवघर हो या हजारीबाग हो, चारों में किसी न किसी में मिलने की चांसेस हैं। साथ ही अगर आप एस टी, एस सी या फिर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं, मैं बात कर रहा हूँ ई डब्ल्यू एस का, मैंने B C one B C two का नहीं बोला है क्योंकि अभी बी सी वन और बी सी टू से ऊपर चल गया है ई डब्ल्यू एस, मतलब काफ़ी एस टी एस सी वाले कैटेगरी में इन लोग को सीट मिल रहा है, ठीक है। तो अच्छा है। तो इसमें अगर मैं बात करूं तो अगर आप एस टी एस सी या ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं तो आपको 2000 से 5000 रैंक तक भी यहाँ पर देखने को मिलेगा। भले फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में आपको 2000 रैंक में भी आपको गवर्नमेंट कॉलेज देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि सी एम एल रैंक की मैं बात कर रहा हूँ, आपका कैटेगरी रैंक ऑलमोस्ट एक सौ, डेढ़ सौ, ज़्यादा से ज़्यादा चार सौ के आसपास आ रहा होगा, ठीक है, दो सौ, दो हज़ार सी एम एल रैंक वाले लोगों का, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने कमेंट करके ये भी बोला कि सर मेरा रैंक काफ़ी है लेकिन एस टी कैटेगरी में मेरा 56 रैंक है, हंड्रेड रैंक है, 150 रैंक है, तो क्या मुझे मिलेगा कि नहीं? तो उम्मीद है मिल जाना चाहिए। और अगर आप B C one B C two category में है दोस्तों, तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपका 500-700 रैंक के आसपास है तो आप उम्मीद रख सकते हैं, वो भी थर्ड काउंसलिंग में, जब दो चार सीट बचे रहे होंगे तब। सेकंड काउंसलिंग का भी मैं बात नहीं कर रहा हूँ, थर्ड काउंसलिंग में आपको 700-800 रैंक है तो मिलेगा। लेकिन वही आप अगर आप बात करें कि sir government teachers training Kanke Ranchi मिलेगा कि नहीं, तो कांके रांची में आपको जानता हूं दोस्तों कि ये एकदम हॉट कॉलेज में से एक है, फायर कॉलेज है, इसी में सारे बच्चे government teachers training college Ranchi में पढ़ना चाहते हैं। उसका रीज़न भी है क्योंकि रांची कैपिटल है, साथ ही एग्ज़ाम सेंटर ये वो को लेकर गवर्नमेंट प्रिपरेशन, गवर्नमेंट के एग्जामिनेशन यानी गवर्नमेंट जॉब के प्रिपरेशन के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है, हॉस्टल की भी सुविधा है, तो सब कुछ है वहाँ। मैं पढ़ चुका हूँ तो उसके बारे में मुझे भी पता है, आप जाके चैनल पर सर्च कर सकते हैं, हॉस्टल के बारे में बहुत कुछ बताया गया है। तो इस तरह से लेकर आप अगर बीसी कैटेगरी में हैं, BC one, BC two category में, तो आपको 500 से लेके 700 रैंक तक आपका है, तो थोड़ा बहुत उम्मीद है। नहीं तो फिर आगे अगर 1000 रैंक पार है तो आपको बता दे रहा हूँ दोस्तों, आप किसी भी कैटेगरी में क्यों ना हो, सिर्फ S T S C W S को छोड़कर, ठीक है, यानी जनरल में और B C one, B C two में अगर 1000 रैंक से ज़्यादा है तो गवर्नमेंट कॉलेज मिलने की संभावना बिल्कुल कम है। फिर से बोल रहा हूँ, बिल्कुल कम है, एकदम ना के बराबर है। हाँ, हो सकता है थर्ड राउंड या, अ, काउंसलिंग में आपको 2-4 सीट देखने को मिलेगा, उस समय थोड़ा सतर्क रहें, सावधान रहें और <laughs> चैनल पर बने रहें ताकि आपको पता चले और आप गवर्नमेंट टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेज में पढ़ पाएँ, क्योंकि मैं अपडेट करता रहूँगा साथ ही। तो चलिए, आपने पता चला आपको कि किस तरह से है और कितने रैंक वाले बच्चों को, अ, गवर्नमेंट टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेज मिल सकता है। साथ ही ये जो नोटिस जारी हुआ है परीक्षा फल को लेकर, आप देखे होंगे कि उसमें आपके उत्तर कुंजी भी यहाँ पर बोल रहा है कि 29/5/2024, अ, को आपका जो आंसर की है, यानी आपका जो ओ एम आर सीट है, ठीक है, वो भी अपलोड कर दिया गया है। तो आप जाके अपना ओ एम आर सीट भी देख सकते हैं, रिजल्ट भी देख सकते हैं और बस इंतज़ार है तो काउंसलिंग की। तो काउंसलिंग जैसे ही शुरू होता है उससे पहले मैं आपको सीट मैट्रिक्स बताऊंगा, कितनी सारी सीटें हैं सारे कॉलेजेज में, जो कॉलेज आपको ठीक लगते हैं आप वहां पर ले। फी स्ट्रक्चर भी एक बार लेके ना आऊँगा कि 2024 में फ़ी स्ट्रक्चर बढ़ा है क्या, कहाँ कितनी फ़ीस है, इसके बारे में भी बात करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो में। अगर आप चैनल पर नए हैं और आपके अंदर बीएड एंट्रेंस एग्जाम को लेकर, एडमिशन कराने को लेकर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। बाय बाय, टेक केयर, फिर मिलते हैं नए वीडियो में। अपना ख्याल रखें, खुश रहें।